Good morning friends, welcome to youth Gurukul MPTET online classes. कैसे हो दोस्तों आप? उम्मीद करती हूँ कि सब बढ़िया होंगे। ठीक है, आज का हमारा टॉपिक है हमारे पेड़, HMARA PARIVAR HMARE MITRA के अंतर्गत तीसरा टॉपिक हमारे पेड़ पौधे। अब हमारे पेड़ पौधे के अंतर्गत आज हमें क्या पढ़ना है, तो सिलेबस में क्या दे रखा है, इस हमारे पेड़ पौधे में पढ़ना हमें स्थानीय पेड़ पौधे, पेड़ पौधे एवं मनुष्यों की अंतर्निर्भरता, मतलब पेड़ पौधे और मनुष्य एक दूसरे पे कैसे निर्भर है, वनों की सुरक्षा और उसकी आवश्यकता और महत्व। और अगला टॉपिक है पेड़ पौधों पे प्रदूषण का प्रभाव। तो पेड़ पौधे पे प्रदूषण का प्रभाव हम मेरे प्रीवियस दो वीडियो में पढ़ चुके हैं। वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, अनेक प्रदूषण को हमने उसका प्रभाव देखा है, उसके बचाव के लिए देखा है, सरकार ने क्या-क्या प्रयास भी किए थे वो भी हमने देखा था और उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी भी साथ में करी थी। और आज का टॉपिक है हमारे पेड़ पौधे के बारे में हम सामान्य जानकारी प्राप्त करेंगे और वो सामान्य जानकारी हमारी एग्ज़ाम के लिए अति महत्वपूर्ण होगी। ठीक है दोस्तों, मैंने आपसे पहले भी कहा है हमें एग्ज़ाम के लेवल को देख के पढ़ना है, क्योंकि नॉलेज, सामान्य ज्ञान समंदर है और हमें हमारी एग्ज़ाम के लिए क्या पढ़ना है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और क्या छोड़ना है। ठीक है दोस्तों, तो इस चीज़ को ध्यान में रखकर तैयारी कीजिएगा। हम पढ़ते हैं आज हमारे पेड़ पौधे। तो पूरे ब्रह्मांड में जो वस्तुएं हैं, पूरे ब्रह्मांड में जितने भी पदार्थ स्थित हैं, उन्हें हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक सजीव और एक निर्जीव। पूरे ब्रह्मांड में दो तरीके के, पूरे ब्रह्मांड में स्थित पदार्थों को हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक सजीव और एक निर्जीव में बांट सकते हैं। अब सजीव क्या होते हैं और निर्जीव क्या होते हैं, हम फटाफट देख लेते हैं। सजीव वो जीव होंगे, वो पदार्थ होंगे जिसमें विकास और वृद्धि करने का गुण होता है। सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट डेफिनेशन है कि सजीव उन्हीं को कहा जाता है जिसमें विकास और वृद्धि करने की क्षमता होती है, गुण होती है, गुण होता है। इसके साथ साथ और क्या होगा, वो सांस लेंगे, उनमें प्रजनन क्रियाएं होगी, वो सांस छोड़ सकेंगे, वो चल फिर सकेंगे, उठ सकेंगे, बैठ सकेंगे, एवरीथिंग। बट एक और गुण सबसे इम्पोर्टेंट जो सब में देखा जाएगा वो क्या है, विकास और वृद्धि का गुण। उसमें हम पेड़ पौधों को भी शामिल कर सकते हैं। नहीं तो आप कहोगे पेड़ पौधे चल फिर तो सकते नहीं हैं, उठ बैठ तो सकते नहीं हैं, खा पी तो सकते नहीं हैं, लेकिन उनमें विकास और वृद्धि का गुण है। वो बढ़ते हैं, वो वो सूख जाते हैं, वो बढ़ते हैं और उनमें फल फूल आदि वृद्धि होती रहती है निरंतर, उनका विकास होता है निरंतर। तो इस आधार पर हम पेड़ पौधों को सजीव की कैटेगरी में रखेंगे। इसके साथ निर्जीव, निर्जीव वो होंगे जिसमें विकास और वृद्धि का कोई गुण नहीं होता है। जब तक कि मानव नहीं करेगा, मानव प्रयास नहीं करेगा उसके साथ उसमें कोई वृद्धि नहीं होगी। अब नॉर्मल एक एग्जाम्पल लिखेंगे, टेबल एक निर्जीव है, टेबल की साइज़ उतनी ही रहेगी, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा जब तक कि हम नहीं चाहे कि उसमें कोई वृद्धि हो, कोई विकास हो, उसके ऊपर नया डेस्क लगे, तब जाके वो बड़ी होगी, इससे पहले बड़ी नहीं होगी। तो मुझे लगता है आपको पता चल गया होगा सजीव और निर्जीव क्या कहा जाता है। सजीव वही होगा जिसमें विकास और वृद्धि का गुण पाया जाता है। इस आधार पर हम कह सकते हैं कि पेड़ पौधे, जीव जंतु, सूक्ष्म जीव सभी होते हैं, वो सजीव होते हैं। अब सूक्ष्म जीव मतलब जो ऐसे जीव जो हमें नहीं दिखते हैं लेकिन वो होते हैं, जैसे दूध से दही बनता है, अब वो किसी बैक्टीरिया के कारण होते हैं, लेकिन वो बैक्टीरिया हमें दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन बैक्टीरिया होते हैं और उनमें भी वृद्धि का गुण होता है। इसी कारण हम देखते हैं दही दिन पे दिन उन बैक्टीरिया में जैसे जैसे वृद्धि होगी, विकास होता जाएगा, वैसे वैसे दही ज़्यादा खट्टा होता जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक लेते हैं हम। अब सजीवों का ही वर्गीकरण पढ़ेंगे क्योंकि हमें सजीव पढ़ना है, सजीव में भी पेड़ पौधे पढ़ना है, वहाँ तक हम जा रहे हैं। तो रॉबर्ट हार्टिंग विटेकर ने सजीवों को पांच भागों में विभाजित किया है। कितने भागों में विभाजित किया है सजीवों को? पांच भागों में। इसमें सबसे पहला जो भाग है वो क्या है? मोनेरा। मोनेरा, प्रोटिस्टा, कवक, फंगी भी कहते हैं जिसे, पादप जगत और जंतु जगत। सजीव इसके बाहर नहीं होंगे, सजीव की सारी कैटेगरी यहाँ आ गई है। अब मोनेरा पढ़ लेते हैं, मोनेरा क्या होता है। तो मोनेरा जो होता है वो एक कोशिकी प्रोकैरियोटिक जीव इसी के इसके अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। ध्यान रखना, मोनेरा के अंतर्गत कौन से जीव शामिल किए जाते हैं? एक कोशिकी प्रोकैरियोटिक जीव। यहाँ मैंने आपको मेरी पीडीएफ में आपको दिख भी रहा होगा, मेरी पीडीएफ में आपको दिख रहा होगा, जूम नहीं हो रहा है ये, चलो ठीक है। एक कोशिकी प्रोकैरियोटिक जीव को मोनेरा में शामिल किया गया है और अगर इसके एग्जाम्पल में देखेंगे तो क्या आएगा? बैक्टीरिया। जितने भी प्रकार के साइनोबैक्टीरिया हो गए हैं, जितने भी प्रकार के बैक्टीरिया है, वो सारे बैक्टीरिया किस में आएगा? मोनेरा प्रजाति में आएगा। बैक्टीरिया मतलब जीवाणु, जीवाणु जो आएगा मोनेरा आएगा। अब जीवाणु से ये भी हो सकता है कि एक कोशिकीय जीव कौन से होते हैं, तो आपको ऑप्शन दिया जाएगा तो जीवाणु होते हैं। इंग्लिश में देखेंगे तो बैक्टीरिया। एक कोशिकी प्रोकैरियोटिक जीव और मोनेरा की श्रेणी में आएगा तो क्या आएगा? जीवाणु। उसके बाद है प्रोटिस्ट, प्रोटिस्टा।
तो पादप और जंतु जगत के बीच की जो कड़ी होती है, जहाँ से पादप खत्म होते हैं और जंतु शुरू हो जाते हैं, तो इन दोनों के बीच की जो कड़ी होती है उसे बोला जाता है युगलिना। वो इसी जगत में शामिल किया गया है। तो इसका सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो पार्ट है वो ये है, प्रोटिस्टा में क्या होता है, युगलिना शामिल किया जाता है। और युगलिना क्या है, युगलिना क्या है, तो वो जंतु और पादप जगत के बीच की कड़ी है। इसके बाद देखते हैं कवक। कवक किसे कहेंगे? कवक कहेंगे फंगी, इसको इंग्लिश में बोला जाता है, तो आप बहुत अच्छे से समझ जाओगे। फंगी, फंगी मतलब फफूंद। अब फफूंद क्या होती है? किसी न किसी वस्तु के ऊपर लगती है, किसी न किसी पदार्थ के ऊपर फफूंद जम जाती है, तो किसी और पदार्थ के ऊपर जम रही है, मतलब कि ये परजीवी, परजीवी है, मतलब कि दूसरों के ऊपर जीवित रहती है, दूसरे पदार्थ के ऊपर जीवित रहती है, खुद का खाना खुद नहीं बनाती है, दूसरों की जो सड़ी गली चीज़ें होगी उसी को ऑब्जर्व करती है, मतलब दूसरों के ऊपर डिपेंड है वो। तो ये परजीवी या मृत पदार्थों पर भोजन के लिए निर्भर जीव है, इसे इसमें शामिल किया गया है, ठीक है। और इसकी कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है। नॉर्मल क्वेश्चन आता है कि कवक की जो कोशिका भित्ति भित्ति जो बनी होती है, मतलब इसकी जो अंदर से फंगी जो होता है उसकी जो कोशिकाएं बनी होती है, क्योंकि पूरा शरीर जो होता है वो कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। तो जो कवक होता है उसकी कोशिका की भित्ति किसकी बनी होती है, तो वो काइटिन की बनी होती है। काइटिन इसमें लिखा भी होगा पीपीटी में, नहीं लिख पाए शायद, तो मैं आपको नोट कर देती हूँ, आप नोट कर लीजिए। इनकी जो कवक की जो कोशिका भित्ति बनी होती है वो काइटिन की बनी होती है। एग्जाम्पल में फफूंद, मशरूम, ये सब कवक के एग्जाम्पल है। ये मृतजीवी होते हैं। कवक में आपको मेन मेन चीज़ें मैं आपको बता देती हूँ। फंगी कहा जाता है इसको, परजीवी या मृत पदार्थों से भोजन प्राप्त करते हैं और इनकी जो कोशिका भित्ति होती है वो काइटिन की बनी होती है। एग्जाम्पल फफूंद वगैरह आ जाएगा। पादप जगत, अब सभी हरे पेड़ पौधे पादप जगत, पादप जगत में शामिल किए जाते हैं, ठीक है। और जंतु जगत, जंतु जगत में आपको पता ही है सभी जानवर, जीव, मनुष्य सभी जंतु जगत में शामिल किए गए हैं, ठीक है। अगला हम पढ़ लेते हैं क्योंकि इस पे ज़्यादा डिस्कशन करना मुझे नहीं लगता कि उचित होगा। ये बेसिक जानकारी है, आपको मालूम होना चाहिए, इसलिए मैंने आपको ये बताई है। और हो सकता है इससे एग्जाम में क्वेश्चन बन सके, इतने ही बेसिक से क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। आप इसके और अंदर मत घुसना, मुझे नहीं लगता है कि वहाँ से क्वेश्चन बनने की उम्मीद है। फिर आपकी इच्छा, अगर आपके पास समय है तो बिल्कुल डीप में पढ़ना चाहिए। अब पादप जगत को हम पढ़ लेते हैं।
पादप जगत में क्या आएगा? पेड़ पौधे जीव जंतुओं के लिए महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। खाद्य श्रृंखला की प्रारंभिक उत्पाद में प्रथम स्रोत भी कहाँ है? पादप जगत है। मतलब कि खाद्य श्रृंखला जो शुरू होती है हमारी, उसको तीन चार कैटेगरी में बांटा गया है। तो उसकी प्रारंभिक कड़ी, प्रारंभिक स्टार्टिंग, प्रारंभिक सीढ़ी कौन है? पादप जगत है। और ये हमें क्या देते हैं? ऑक्सीजन देते हैं पादप जगत। अब पौधों के कुछ प्रकार पढ़ लेते हैं। अब पादप जगत तो हमने पढ़ा ही है, सजीवों में पादप का वर्गीकरण किया है विटेकर ने 1969 में किया है। ये जो इनका विभाजन किया गया था वो कब किया गया था? 1969 में पांच भागों में बांटा था। ठीक है, अब हम इसका विभाजन पढ़ लेते हैं पौधे के प्रकार। सबसे पहले आएगा शाक, हर्ब्स। ये आकार में बहुत छोटे होते हैं, इनका तना हरे रंग का और कोमल होता है, इनकी अत्यधिक टहनियाँ नहीं पाई जाती है। अब नो एग्जाम्पल अगर मैं दूंगी तो आपको समझ में आ जाएगा इजीली। तो इजीली अगर अपन देखेंगे तो क्या होगा? धनिया, मेथी, पालक, धनिया, मेथी, पालक आदि। तो आप देखिए धनिया आपने देखा ही होगा नॉर्मल कैसा होता है, इसका जो तना होता है बिल्कुल हरे रंग का होता है, इसकी जड़ बहुत ज़्यादा डार्क नहीं होती है, भूरे रंग की, मतलब बहुत ही हल्के भूरे, मतलब बहुत ही कोमल जड़ होगी इसकी। इसका जो तना है वो क्या होगा? हरे रंग का होगा, बहुत ही कोमल होगा और इसमें अत्यधिक टहनियाँ भी नहीं निकली होती है। टहनियाँ मतलब कि इसकी शाखाएँ, तो इतनी ज़्यादा शाखाएं नहीं निकली होती हैं इनमें, और आकार में ये छोटे होते हैं, इनकी बड़ी वृद्धि नहीं होती है। इसके बाद आ गई झाड़ियाँ। झाड़ियों का क्या होगा? इनका आकार शाक से थोड़ा बड़ा होता है, कंपेयर टू थोड़ा सा बड़ा होगा, और इनका जो तना है वो मोटा और कठोर होगा। इनका तना थोड़ा सा मोटा होगा और कठोर होगा, और इसमें से कहीं सारी शाखाएं या टहनियाँ निकली होती है, जैसे गुलाब, नींबू, बेर। आपने इनके पेड़ देखे होंगे, ये झाड़ियों के जैसे ही ज़्यादा हाइट नहीं होती है इनकी, लगभग तीन से चार फुट की हाइट होती है गुलाब के पौधे की। गुलाब का पौधा सबने ही देखा होगा, देखा होगा ना आपने। तो इसका तना थोड़ा मोटा होता है कंपेयर टू शाक के, और थोड़ा कठोर भी होता है, क्योंकि हाइट अगर बढ़ गई है तो उसको पकड़ने की ताकत तो होनी चाहिए ना, तो थोड़ा सा कठोर होता है, और इसमें से कहीं शाखाएं निकली होती है। एग्जाम्पल, आप एग्जाम्पल से मुझे लगता है कि आप इसकी डेफिनेशन अच्छे से समझ सकते हो।
शाक के डेफिनेशन में भी एग्जाम्पल से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी, झाड़ियों से भी समझ में आ जाएगी। अब वृक्ष, वृक्ष किसे कहेंगे? जैसे आम का पेड़, नीम का पेड़, पीपल का पेड़। अब इसमें क्या होगा, इनका आकार बहुत बड़ा होता है और ये फैले हुए होते हैं, विशाल होता है, विस्तार होता है इनका। इनका तना कठोर और मोटा होता है, इनका तना कठोर और मोटा होता है और भूरे रंग का होता है। आपने देखा होगा कि एक पेड़ और एक गुलाब का तना, एक पेड़ का तना, इमेजिन करिए, लाइट भूरे रंग का होता है ना, कोका कोला टाइप, थोड़ा सा इस टाइप से, हम ब्लैक नहीं बोल सकते उसको, ब्राउन ही बोल सकते। तो एक लाइट, कोई सा पौधा लाइट ब्राउन होता है, कोई सा डार्क ब्राउन होता है। तो इनका तना क्या होता है, भूरे रंग का होता है। तने में कई शाखाएं निकली होती है। अब पेड़ का विस्तार कब होगा? जब इसमें से शाखाएं निकली होगी तब पेड़ का विस्तार होगा, मतलब फैला होगा, विशाल होगा। तो इसमें से कई शाखाएं निकली होती है जो चारों ओर फैली होती है, ठीक है। एग्जाम्पल आम, नील, पीपल इत्यादि। मुझे लगता है कि आपको इसमें समझ में आ गया इतने में। इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, आप इसे नोट डाउन कर लीजिए या फिर आप मेरा पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। अगला देखते हैं लताएं। अगला जो एग्जाम्पल है वो है लताएं। तो लताएं क्या होती है? ये वे पौधे होते हैं जो अत्यंत कमज़ोर होते हैं, जो सीधे स्थिर नहीं हो पाते हैं, इनको स्थिर रहने के लिए सहायता की आवश्यकता होती है। एग्जाम्पल खीरा, मनी प्लांट आदि। आपने देखा होगा मनी प्लांट का पौधा क्या होता है, वो खड़ा नहीं होता है, वो फैलता है। खीरा जो ककड़ी का पौधा होता है, टमाटर का पौधा होता है, मटर के पौधे होते हैं, आपने उन्हें बोला जाएगा पौधा नहीं बोलना चाहिए, उन्हें लताएं बोलनी चाहिए, क्योंकि वो किसी के सहारे खड़ी की जाती है या फिर नीचे ही वो रेंगती रहती है, वो खड़ी नहीं हो पाती है बिना सहारे के, ठीक है। तो यही अत्यंत कमज़ोर होती है, पौधे होते हैं अत्यंत कमज़ोर होते हैं, इनके तने सीधे स्थिर नहीं हो पाते हैं और इनको स्थिर रहने के लिए किसी की सहायता की आवश्यकता होती है। इन्हें स्थिर रहने के लिए किसी की सहायता की आवश्यकता होती है, ठीक है। इन्हें स्थिर रहने के लिए किसी की सहायता की आवश्यकता होती है, जैसे खीरा, मनी प्लांट आदि के पेड़, आदि के तने, सॉरी आदि की लताएं, ठीक है। अभी तक हम उन्हें पौधे बोलते हैं, मनी प्लांट का पौधा नो, वो एक लता है। आपने देखी होगी लताएं पेड़ के सहारे लिपटी रहती है, नॉर्मली सबने देखा है। चलो हम आगे डिस्कस कर लेते हैं क्षेत्र के आधार पर पौधों का वर्गीकरण। अब क्षेत्र के आधार पर कैसे, जैसे मरुस्थल होगा तो वहाँ पे कैसा पौधा होगा, अगर जल है तो वहाँ कैसा होगा, अगर ज़्यादा लवण है तो वहाँ कैसा होगा, तो हम देख लेते हैं। अब जलोद्भिद, हाइड्रोफाइट, हाइड्रोफाइट, अब आपको समझ में आएगा हाइड्रो, हाइड्रोपीन वगैरह मतलब जो जल में काम आते हैं। तो हाइड्रो आप याद करने की ट्रिक बता रही हूँ। हाइड्रोफाइट मतलब हाइड्रो मतलब जल, तो ये पानी में पाए जाते हैं जिस पर मोम की परत रहती है। ये ऐसे पौधे होते हैं हाइड्रोफाइट कि वो पानी में पाए जाते हैं। नॉर्मली आपसे यही पूछा जाएगा कि हाइड्रोफाइट पौधे कहाँ पाए जाते हैं, ज़्यादा लवणीय जगह पे पाए जाते हैं, चट्टान में पाए जाते हैं, मरुस्थल में पाए जाते हैं या पानी में पाए जाते हैं। तो हाइड्रोफाइट पौधे कहाँ जा, पाए जाते हैं? पानी में पाए जाते हैं। और इनकी पत्तियाँ क्या होती है? बहुत सक्रिय होती है और इन पर मोम की परत चढ़ी होती है। एग्जाम्पल के लिए देख लेते हैं हम, इसका एग्जाम्पल क्या है? कमल। कमल का जो पौधा होता है वो पानी में ही होता है। हाइड्रिला, वाटर लिली, ये सब पानी में होते हैं। हमने कमल के पौधे की पत्ती को देखा होगा, बहुत मोटी सी होती है और मोम जैसी लगती है। ठीक है। लवणोद्भिद मतलब हेलोफाइट। हेलोफाइट इस प्रकार के पौधे होते हैं जो दलदली क्षेत्रों में पाए जाते हैं। इस पौधे की जड़ें ज़मीन के ऊपर निकली हुई होती है। हेलोफाइट हमें इतना डिटेल नहीं पढ़ना, हमें सिर्फ ये पढ़ना है हेलोफाइट कहाँ पाया जाता है, तो ये दलदली क्षेत्रों में पाया जाता है। अब इसको हम कैसे याद कर सकते हैं? आप एक इमेजिन बनाइए, दलदल, हम किसी दलदल में फंस गए तो हम निकलने के लिए हाथ खड़ा करेंगे तो हेलोफाइट मतलब हेलो हेलो करेंगे तो ये हेलोफाइट मतलब दलदली क्षेत्र में। हाइड्रोफाइट मतलब पानी में पाया जाता है। अगले देख लेते हैं मेसोफाइट। मेसोफाइट वो होते हैं जो खेती योग्य होते हैं। मेजर, मेजर, मेजर चीज़ें कहाँ होती है? खेती में होती है। तो जो खेती है, एग्जाम्पल जो खेती करने वाली ज़मीन में पाए जाते हैं तो मेसोफाइट, मक्का, टमाटर, गेहूँ, धान, ये सब खेत में ही पाए जाते हैं। और एक और होता है ज़ीरोफाइट। ज़ीरोफाइट वाले पौधे कहाँ पाए जाते हैं? मरुस्थलीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। अब ज़ीरोफाइट और मरुस्थली को याद करना है तो मरुस्थल जहाँ होगा वहाँ क्या होगा? कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं है मतलब कि ज़ीरो है तो ज़ीरोफाइट। याद हो गया? मुझे लगता है कि याद हो गया होगा आसानी से। तो एक बार और आप मेरे साथ रिवाइज करिए। हाइड्रोफाइट कहाँ पाए जाते हैं? पानी में पाए जाते हैं। हेलोफाइट कहाँ पाए जाते हैं? दलदली क्षेत्र में पाए जाते हैं। मेसोफाइट कहाँ पाए जाते हैं? तो खेती योग्य ज़मीन में पाए जाते हैं। और ज़ीरोफाइट कहाँ पाए जाते हैं? तो मरुस्थली क्षेत्र में पाए जाते हैं। चलिए आगे चलते हैं। आगे चलते हैं मुख्य स्थानीय पेड़ पौधे। मुख्य स्थानीय पेड़ पौधे में क्या आएगा? बरगद। जैसे देखेंगे बरगद, तो बरगद के बारे में हमें इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए थोड़ा सा कि ये विशालकाय वृक्ष है। सबसे बड़ा जो वृक्ष है विशालकाय में वो बरगद है, ठीक है। और इसका फैलाव अधिक होता है, कहीं शाखाएँ निकली हुई होती है नॉर्मल सारी, ठीक है। इसके बाद है क्रोटन। तो क्रोटन क्या होता है? यह पौधा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्रोटन। क्रोटन क्या होता है? यह पौधा फसल के साथ बोया जाता है, जो यह बताने में समर्थ है कि फसल को कब पानी की आवश्यकता होती है, ठीक है। कब पानी की आवश्यकता है फसल को, ये कौन बताएगा हमें? क्रोटन नामक पौधा। और ये क्रोटन नामक पौधा फसल की जब बुआई की जाती है तब बोआ जाता है, ताकि किसानों को पता चल जाए कि हमारी फसल को पानी की आवश्यकता है। इसकी जड़ें अधिक नीचे तक नहीं होती है, यह मुरझाने लगता है, तो यह पता चल जाता है कि फसल को सिंचाई की आवश्यकता है। क्रोटन जो है वो क्या होता है, मुरझाने लग जाता है। जब पानी की कमी होती है तो मुरझाने लग जाता है, तो पता चल जाता है कि अब हमारी फसल को भी पानी की आवश्यकता है, अब फसल को सिंचाई देना है। तो किसान का मित्र कौन सा होगा? क्रोटन पौधा। क्रोटन की फसल या क्रोटन का पौधा किसानों का मित्र होगा। अगला देख लेते हैं केला। केला क्या है? केला एक पौधे का प्रकार है। अब कौन से पौधे का प्रकार है? तो ये शाक, शाक प्रकार का है ये, ठीक है। केले का पौधा एक शाक प्रकार का उदाहरण है। अब मैंने आपको शाक बताया था, शाक की डेफिनेशन क्या होती है बताइए। इसका तना क्या होता है? हरा होता है। इसमें से शाखाएं थोड़ी टहनियाँ कम निकली होती है, निकली होती है लेकिन ज़्यादा नहीं निकली होती है। और इसका तना कोमल होता है। आप केले को पौधे को जाके देखना अगर आपके आसपास हो तो आपको ये सारी विशेषताएं उस केले के पौधे में दिखाई देगी, ठीक है। अगला देख लेते हैं खेजड़े। मोस्ट इम्पोर्टेंट है खेजड़ी से रिलेटेड पुराने पेपर्स में, CTET के एग्ज़ाम में, आर टेट के एग्ज़ाम में पूछे ही गए हैं। जो खेजड़ी क्या होता है, ये एक रेगिस्तानी क्षेत्र में पाया जाता है, रेगिस्तान क्षेत्र में पाया जाता है। इसको अधिक पानी की आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए ये रेगिस्तान में होता है। खेजड़ी क्या होगा, इसको पानी की आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए रेगिस्तान में होता है। और इसकी फलियों की सब्जी बनती है। इस पेड़ की छाल से दवा बनाई जाती है और इसकी लकड़ी से कीट नहीं लगते हैं, इसकी लकड़ी में कीट नहीं लगते हैं। यह छायादार होता है। देखो इस खेजड़े के कितने सारे उदाहरण हैं, कितने सारे इम्पोर्टेंस है, कितने सारे महत्व हैं। ये रागी रेगिस्तान में पाया, इन्हें इसे पानी की ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए ये रेगिस्तान में पाया जाता है। खेजड़ी क्या होता है, इसे पानी की ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए ये कहाँ पाया जाता है, रेगिस्तान में पाया जाता है। अगला क्या होता है, इसकी फलियों की सब्जी बनती है, इसकी पेड़ की छाल से दवा बनती है और इसकी लकड़ी में कीड़े नहीं लगते हैं, इसलिए इसकी लकड़ी का उपयोग इमारती लकड़ी के रूप में भी कहीं-कहीं किया जाता है। और ये एक छायादार वृक्ष है। अब रेगिस्तान में अगर छायादार वृक्ष मिल गया तो मान लो पानी ही मिल गया, सहारा मिल गया लोगों को।
अगला है रेगिस्तानी ओक। अब ओक, ओक जो होता है ये ऑस्ट्रेलिया के रेगिस्तान में पाया जाता है। इसकी खास विशेषता क्या है? ये ऑस्ट्रेलिया के रेगिस्तान में पाया जाता है ओक। अगला है घटपर्णी। घटपर्णी एक ऐसा पौधा है जो कीड़ों, मकोड़ों, चूहों या छोटे जीव को खा जाता है। हमने कभी ऐसा सुना कि पौधा मांसाहारी या पौधा पेड़ पौधे जानवरों को खा रहे हैं? लेकिन हाँ, ये जो पौधा है घटपर्णी, इसको इंग्लिश में बोला जाएगा नेफे नेपेंथिस। ये क्या होगा? ये कीड़ों, मकोड़ों, चूहों, छोटे जीवों को खा जाता है। ये जो पौधा पाया जाता है ये कहाँ पाया जाता है? सॉरी, ये जो पौधा पाया जाता है वो कहाँ पाया जाता है? मेघालय में, भारत के मेघालय, भारत का एक राज्य है मेघालय, वहाँ पर ये पौधा पाया जाता है। सॉरी दोस्तों, आज का वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन आज हम ये पूरा स्थानीय पेड़ पौधे कंप्लीट कर लेंगे। इसमें थोड़ा जल्दी चलते हैं। घटपर्णी नेपेंथिस, यह पौधा क्या होगा? छोटे जीव जंतु, कीड़े मकोड़ों को खा जाता है और ये भारत में कहाँ पाया जाता है? कहाँ पाया जाता है? मेघालय में पाया जाता है। भारत का एक राज्य है मेघालय, वहाँ पे पाया जाता है। ठीक है, अगला पढ़ते हैं हम, अगली तरफ चलते हैं। पौधों के भाग एवं उनकी भूमिकाएं। अभी तक हमने कितना पढ़ लिया है? नॉर्मल हमने सजीवों को कितने भागों में बटे हैं उन्हें सामान्य जानकारी ली, सामान्य जानकारी ली कि पौधे के प्रकार क्या-क्या होती है, शाक क्या होता है, झाड़ी क्या होता है, वृक्ष क्या होता है, लताएं क्या होती है। फिर देखा है कि कौन-कौन से क्षेत्र में हम उन पौधों को किस हिसाब से वर्गीकरण करेंगे, प्रमुख स्थानीय पेड़ पौधे कौन से हैं। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है खेजड़ी, ओक, घटपर्णी, केला, क्रोटन। क्रोटन किसानों का दोस्त, मतलब कि ये क्या करेगा, फसल को जब भी पानी की आवश्यकता होगी तो बताएगा। ठीक है, अब अगला है हमारा पौधे के भाग एवं उनकी भूमिया, सॉरी भूमिका। पौधे के भाग, अब पौधे में कौन-कौन से, अब हमने एक पौधा पेड़ ले लिया, एक पौधा ले लिया, अब इसमें कौन-कौन से भाग होते हैं और इनकी क्या भूमिकाएं हैं, सामान्य जानकारी ये पढ़ना ज़रूरी है। सभी पौधों में जड़, तना, पानी, पत्ती, फल, फूल पाए जाते हैं। सभी पेड़ पौधे में, मतलब लगभग प्रायः सभी, हम इसलिए शब्द यूज़ कर रहे हैं, आप फिर बोलोगे सभी में तो किसी किसी में फल नहीं लगते हैं, फूल नहीं लगते हैं, लेकिन प्रायः सभी पौधे में जड़, तना, पत्ती, फल, फूल पाए जाते हैं। इनके कवक शैवाल आदि में इस प्रकार की चीज़ें दिखाई नहीं देती हैं। जो फंगी होगा वो उसमें ये सारी चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं हमें। पौधे के इन भागों का विवरण निम्नलिखित है। तो जड़, अब हम सबसे पहले अब जड़ देखेंगे। जड़ क्या होता है? ये पौधे का वह भाग है जो प्राय भूमि के अंदर रहता है। सबको ही पता है जड़ कहाँ रहेगा, नीचे रहेगा। ठीक है, अब जड़ का महत्व पढ़ लेते हैं हम। जो जड़ रहेगी वो क्या होगी, भूमि के अंदर रहेगी। अब जड़ का महत्व देखें तो यह पौधे को जमीन से पकड़े रख, रखता है। क्या करता है, यह जमीन से पकड़े रखता है तथा जमीन में जल खनिज पदार्थ अवशोषित करने करके तने के विभिन्न भागों में स्थानांतरित करता है। तो यहाँ पे सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्या है, जड़ का काम क्या है, पौधे या पेड़ को पकड़े रखता है और साथ में ही जल तथा खनिज पदार्थों को अवशोषित करके, क्योंकि हम सारे जड़ में ही देते हैं, पानी जड़ में देंगे, खनिज पदार्थ जड़ में देंगे, तो जड़ क्या करेगी, उसको अवशोषित कर लेगी और किसको ट्रांसफ़र कर देगी, तने को, तो तने के विभिन्न भागों में स्थानांतरित करता है। फिर अगला पढ़ लेते हैं तना। अब शब्द तो आया ही तना, तो तना पढ़ लेते हैं। तना क्या होगा, यह पौधे का वह भाग है जो प्रायः भूमि के ऊपर रहता है, जो हमें दिखाई देता है। जड़ हमें दिखाई नहीं देती, लेकिन पेड़ का जो भाग हमें दिखाई देता है, लंबा सा गोल गोल, वो क्या होगा, तना होगा। तो तना हरा व भूरे रंग का होता है। तने से ही टहनियाँ व पत्तियाँ निकलती हैं। आपने देखा होगा पेड़ में एक लंबा सा गोल जैसा होगा, थंबा जैसा, फिर उसके बाद थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद इधर से शाखाएं निकल रही, उधर से शाखाएं निकल रही, उन शाखाओं पे पत्तियां लटक रही है, फूल लटक रहे हैं, फल लटक रहे हैं, तो वे सारी क्या हो जाएगी, शाखाएं हो जाएगी, पत्तियां हो जाएगी। और वो जो बीच में एक थोड़ा सा लंबा डंडे जैसा रहेगा उसको का क्या बोला जाता है, तना बोला जाता है। अब देख लेते हैं तना क्या होता है। तो तना हमने देखा है क्या होता है, वो भूमि के ऊपर रहता है, हरे या भूरे रंग का होता है और इससे बहुत सारी टहनियाँ निकलती है। और इसका महत्व क्या है, तो ये क्या करता है, जड़ द्वारा जो अवशोषित जल और खनिज पदार्थ हैं, हमने बात करी थी जड़ में, जड़ क्या करता है कि जल, जल और खनिज पदार्थों को अवशोषित करता है। तो तना क्या करेगा, जड़ ने जो इकट्ठा किया है उसी को वो पत्ती व पौधों के अन्य भागों तक पहुंचाने का काम कौन करेगा, तना करेगा। मतलब एक नली के जैसे, एक माध्यम के जैसे। और देखते हैं नीचे से वो खड़ा गोल गोल होता है, तो वहाँ से चूस के फिर वो इसकी पत्ती तक और अन्य भागों तक पहुँचाएगा। ठीक है, अब पत्ती पढ़ लेते हैं। क्या होता है पत्ती। पौधों की पत्तियां तनों व टहनियों के सहारे निकलती है। पत्तियां मुख्य रूप से हरे रंग की होती है, सभी को पता है। पत्तियों का महत्व क्या है, तो पत्तियां सूर्य की रोशनी में जल और कार्बन डाइऑक्साइड की सहायता से प्रकाश संश्लेषण करती है, जिससे पौधे में भोजन का निर्माण होता है। पत्तियों से जो जल वाष्प बाहर निकलती है उसे वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। ठीक है, पत्तियों के दो काम हैं, एक भोजन बनाना और एक अतिरिक्त जल को बाहर निकालना, वाष्पोत्सर्जन करना। तो पत्तियाँ सूर्य, अब खाना कैसे बनेगा, नॉर्मल से यहीं से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। पत्तियाँ सूर्य की रोशनी में, पत्तियाँ सूर्य की रोशनी में जल और कार्बन डाइऑक्साइड की सहायता से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से भोजन बनाती है और पौधों में भोजन का निर्माण करती है और पत्तियों से जलवाष्प बाहर निकालती है, उसे वाष्पोत्सर्जन भी कहा गया है। ठीक है, आगे बढ़े, आगे देख लेते हैं पौधों के, पौधों में पोषण तत्व। पौधों के दो मुख्य वर्ग होते हैं। पौधों के पोषक तत्व मतलब पौधों में किस तरीके से पोषक, उनको खाना कौन उपलब्ध कराता है, उस आधार पर देखेंगे तो दो भागों में होता है, स्वपोषी और परपोषी। स्वपोषी क्या होगा, जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, स्वपोषी। स्व मतलब स्वयं, मतलब जो अपना भोजन स्वयं बनाएगा उसको क्या कहा जाएगा, स्वपोषी। परपोषी मतलब जो दूसरों के ऊपर डिपेंड रहेगा। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था, मोनेरा सजीवों का जो पहला वर्गीकरण है मोनेरा, वो क्या होता है, सॉरी कवक फंगी, वो क्या होता है, परजीवी, परजीवी है मतलब दूसरों के ऊपर जीवित रहता है। तो वैसा ही होगा परपोषी और स्वपोषी। स्वपोषी क्या होगा, स्वयं को खाना, जो पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं वह स्वपोषी कहलाएंगे, और जो भोजन स्वयं नहीं बनाकर अन्य पौधे और पशुओं पर अपने भोजन के लिए निर्भर रहते हैं उन्हें परपोषी कहा जाता है। एग्जाम्पल अगर देखेंगे तो क्या क्या हो जाएगा, कवक, फफूंद, मशरूम। और अगर, और अगर पौधे में अगर देखेंगे तो क्या होगा, अमरबेल और मनी प्लांट, ये सभी क्या होंगे, सॉरी मनी प्लांट नहीं होगा, अमरबेल पर परजीवी होंगे, ये परपोषी या परजीवी। ठीक है, अगला देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण देख लेते हैं। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण क्या होता है?
प्रकाश संश्लेषण होता है पौधे सूर्य के प्रकाश में उपस्थित होकर कार्बन डाइऑक्साइड और जल के साथ क्रिया करके कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं और ऑक्सीजन को बाहर निकालते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहेंगे। इसे नोट डाउन कर लीजिए, मैं आपको बता देती हूँ। इसका फॉर्मूला होता है normally C C C C O six C O two होता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस कितने पानी मिलेगा, सिक्स, तो सिक्स एस टू हो, कार्बन डाइऑक्साइड और पानी मिलके, और ये किसकी उपस्थिति में होगा, प्रकाश की उपस्थिति में होगा। ठीक है, ये प्रकाश की उपस्थिति में होगा, मतलब सूर्य की उपस्थिति में क्या बनाएंगे, carbohydrate C six H twelve O six बनाएंगे, और प्लस में क्या बनाएंगे, सिक्स ऑक्सीजन बनाएंगे। मतलब भोजन बना रहे हैं और साथ में ऑक्सीजन, मतलब पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ते हैं। इसी को बोला जाता है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, जो कि पौधों में होती है। नेक्स्ट देख लेते हैं, इसमें जो टॉपिक था पेड़ पौधे एवं मनुष्य की अंतर्निर्भरता। पेड़ पौधे और मनुष्य की अंतर्निर्भरता में अगर देखेंगे तो क्या होगा, पेड़ पौधे मनुष्य एक दूसरे से कैसे संबंधित है, तो देखेंगे पौधे हवा को शुद्ध करते हैं और वातावरण में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ाते हैं। पहले ही पता चल गया, प्रकाश संश्लेषण में हमने देखा है कि वो ऑक्सीजन छोड़ते हैं, तो ऑक्सीजन छोड़ेंगे तो क्या होगा, वातावरण में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ेगी और हवा को शुद्ध करेंगे। हवा को शुद्ध कैसे करेंगे, हवा में जो उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड है, जो, जो कि मनुष्यों के लिए हानिकारक है, उसको वो ग्रहण करेंगे, और जो मनुष्यों के लिए फ़ायदेमंद है, जो उनके जीवन का मूल आधार है, उसे वो छोड़ते हैं ऑक्सीजन। ठीक है, अगला देखते हैं, जो पौधे होते हैं वो मृदा क्षरण को रोकते हैं और मृदा की उर्वरा शक्ति को भी बढ़ाते हैं। मृदा क्षरण को कैसे रोकेंगे, मैंने बताया था आपको मृदा क्षरण क्या होता है, मिट्टी का बहाव, मिट्टी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती है, लेकिन पेड़ अगर देखेंगे कि पानी के साथ अगर कोई बह रहा है और अगर उसको बीच में कुछ मिल गया सहारा, तो वो उस सहारे का लेके रुक जाएगा, आगे नहीं बहेगा। वैसे ही होता है, जब पेड़ लगा है तो मिट्टी जब ऊपर से बह के आ रही है, यहाँ से बह रही है, तो वो पेड़ की जड़ों के कारण रुक जाएगी, वो ज़्यादा आगे नहीं बहेगी।
वो वेस्ट नहीं होगी। तो उसी पेड़ पौधे क्या करते हैं, मृदा क्षरण को रोकते हैं और मृदा की उर्वरा शक्ति को भी बढ़ाते हैं। ठीक है, अब अगला देख लेते हैं, परिवेश में सौंदर्य को बढ़ाने के लिए कई श्रृंगारिक पौधे विशेष रूप से सहायक होते हैं, जैसे मनी प्लांट सबको ही पता है, गुलाब का पौधा एक क्या है, ये सौंदर्य बढ़ाते हैं, सौंदर्यवर्धक होते हैं। अगला देख लेते हैं, बहुत से पौधे ऐसे होते हैं जो कि क्या होते हैं, औषधियों के रूप में काम आते हैं, मृदा उर्वरकता शक्ति बढ़ाते हैं, मृदा क्षरण को रोकते हैं, ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। ये मेन मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। मोस्ट, मोस्ट इम्पोर्टेंट, जलवायु परिवर्तन को बचाने में मदद करते हैं, जलवायु परिवर्तन को बचाने में मदद करते हैं। उसके बाद है, प्रत्येक जीव शाकाहारी, मांसाहारी या सर्वाहारी होता है, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से पौधों पर ही निर्भर है। क्यों? प्रत्येक जीव प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से पौधों पर ही निर्भर है, कैसे होगा? क्यों? क्योंकि पौधे खाद्य श्रृंखला की सबसे पहली कड़ी होती है। अब खाद्य श्रृंखला की वही पहली कड़ी है तो वो सबसे इम्पोर्टेंट हो गई। अगर पहली कड़ी नहीं होगी तो सारी कड़ियाँ निरंतर नहीं चल पाएगी, नहीं चल पाएगी तो क्या होगी, सारे जीव मर जाएंगे, कोई जीवित नहीं रहेगा, मतलब सजीव वस्तु ही नहीं रहेगी पृथ्वी पर बिना पेड़ पौधों के। तो आप सोच सकते हो कि पेड़ पौधों का मनुष्य के लिए कितना महत्व रखता है। पौधों में हमें खाद्य पदार्थों की प्राप्ति होती है, पौधों से हमें क्या होती है, खाद्य पदार्थों की प्राप्ति होती है। अब ये खाद्य पदार्थों की प्राप्ति कैसे होती है देख लेते हैं। पौधों से हमें क्या होती है, खाद्य पदार्थों की प्राप्ति होती है। तो वो खाद्य पदार्थों की प्राप्ति कैसे होती है हम देख लेते हैं। पौधों से लाभ एवं प्राप्त पदार्थ, मतलब हमें पौधों से क्या-क्या पदार्थ प्राप्त होंगे। अब यहाँ देख लेते हैं अनाज, खाद्य सामग्री से संबंधित पौधे जैसे जैसे मटर का पौधा, अरहर का पौधा, अनाज। अब अनाज भी हमें क्या मिलेंगे, पौधों से मिलेंगे। आपने देखा होगा गेहूं, मक्का, चना, सोयाबीन, धान, ये सब पौधे होते हैं, मतलब पेड़ पौधे के ही रूप हैं और वो सब हमारे लिए खाद्य सामग्री है, नॉर्मल सी बात है। फल फूल पेड़ पौधों से ही मिलेंगे, जो जैसा भी आप फल देख लो, ऐसा कौन सा फल है जो कि पेड़ पे नहीं लगता है, सारे फल पेड़ पे लगते हैं। तो ये हमारे लाभ है। अगला हमें क्या मिलता है, सब्जियां। कुछ सब्जियां जड़ के रूप में हैं जैसे मूली, शलजम, चुकंदर, गाजर। कुछ तने के रूप में हैं जैसे आलू, अदरक। कुछ पत्ती के रूप में प्राप्त करते हैं जैसे जैसे देख देख लीजिए, जैसे पालक, पत्ती के रूप में कैसे होगी? पालक, धनिया, मेथी, यही एग्जाम्पल रहेंगे ना लगभग। सरसों। फूल के रूप में अगर हम देखेंगे तो कौन सी होगी? फूल गोभी, कचनार का फूल। फल के रूप में देखेंगे तो तिरोई, भिंडी, टमाटर, ये फल है। फूल के ख़त्म होने के बाद जो फल मिलेंगे, टमाटर, भिंडी, तिरोई, गिलकी, ककड़ी, ये सब नॉर्मली फल बनने के, सॉरी फूल बनने के बाद ही सब्जी मिलती है हमें, फल मिलता है और फल सब्जी के रूप में हो गया। अगला देख लेते हैं खाद्य तेल। अब खाद्य तेल में बीजों से, फूलों से, अब बीजों से जो मिलेंगे सरसों, मूंगफली, तिल। अब फूलों से हमें कौन से खाद्य तेल मिल सकते हैं? चमेली, गुलाब, नारियल, ये सभी हो गए। अगला देख लेते हैं मसाले। मसाले भी सारे पेड़ पौधे पे लगते हैं। लौंग, काली मिर्च, इलायची, तेजपान का पत्ता, अदरक। तेजपान का पत्ता क्या है? पत्ते के रूप में हम इसका यूज़ करते हैं। किसके रूप में करेंगे? पत्ते के रूप में करेंगे। अदरक का तने के रूप में करेंगे, लौंग का फूल के रूप में करेंगे, काली मिर्च का बीज के रूप में करेंगे। ठीक है, इसके अलावा देख लेते हैं रेशेदार पदार्थ। रेशेदार पदार्थ में जिससे रेशा बनता है, जूट, जूट से रस्सी बनती है, कपास, कपास से कपड़ा बनता है, तो एक तरीके का रेशा ही हुआ। ठीक है, अगला देख लेते हैं हम औषधियों के रूप में। अगला औषधियों के रूप में देख लेते हैं पेनिसिलिन, कवक है ये। अरे यार आज थोड़ी सी गड़बड़ हो रही है। देखो कुनैन, कुनैन एक दवाई है, सिनकोना पौधे का नाम है जिसे कुनैन नामक दवाई बनाई जाती है, जो कि मलेरिया के लिए महत्वपूर्ण है। ठीक है, आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं कि सिनकोना नामक पौधे से कुनैन नामक दवाई बनाई जाती है जो मलेरिया के उपचार के लिए उपयोग में लाई जाती है। दूसरा अफीम, अफीम के पौधे में क्या पाया जाता है? मार्फिन पाया जाता है। अफीम में क्या पाया जाता है? मार्फिन, एक नशीला पदार्थ मार्फिन पाया जाता है। इसबगोल के पौधे से इसबगोल, इसबगोल भी दवाई के रूप में यूज़ की जाती है। ठीक है, पेनिसिलिन दवाई बनती है तो वो कवक से बनती है। अगला देख लेते हैं हम अगले हमने क्वेश्चंस दिए हैं। आ, मैंने आपको इस सेशन में जितना भी पढ़ाया है इससे रिलेटेड ही क्वेश्चन है और ये सारे क्वेश्चन किसी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। ये सारे क्वेश्चन CTET, MPTET, पुरानी जितनी भी एग्ज़ाम्स हुई है टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट से रिलेटेड, उन सभी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। तो आपको पता चल जाएगा कि आपको बेसिक पढ़ना है, एक जनरल नॉलेज पढ़ना है, इजीली आपका पूरा कोर्स हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेंगे आपके नंबर कहाँ कैसे कवर हो गए। ठीक है, थैंक यू दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, उसमें हम पढ़ेंगे हमारे प्राकृतिक संसाधन, ऊर्जा के पारंपरिक नवीनीकरण, अनवीनीकरण। आज ही, आज के जैसे ही हम अगले टॉपिक को पूरे एक ही सेशन में कवर करने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, आप इनके आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और हमें रिप्लाई कीजिए कैसा लगा हमारा वीडियो। धन्यवाद दोस्तों।